mohit sharma किस तरीके से देखते हैं कि अब जो है smriti irani जो है लगातार rahul gandhi के ऊपर जो है प्रहार कर रही है और कह रही है कि जो संस्कार है वो वो जो है सोनिया गांधी का दिया हुआ संस्कार है।
अरे भैया एक बात आप मुझे बताइए, संस्कार तो आपके जो हैं आपने भी तो अपनी बेटी को दिए हैं, तभी तो उनके ऊपर आरोप लगते हैं। मैं किसी के ऊपर ये बात नहीं बोल रहा हूँ।
शर्मा लगातार जो है smriti irani जो है rahul gandhi पर प्रहार कर रही है, अब मैदान में smriti irani भी उतर चुकी हैं।
देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, जिस तरीके से आज जो smriti irani बोल रही हैं, smriti irani इस सवाल का जवाब दें कि जिस टाइम पर गुजरात दंगे हुए तो उस वक्त smriti irani ने ये बात कही थी कि नरेंद्र मोदी जी का मुख्यमंत्री बने रहना एक शर्मनाक घटना है और मोदी जी को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए, नहीं तो मैं वाजपेयी जी के सामने धरना और प्रदर्शन करूंगी। और आज यही smriti irani उन्हीं नरेंद्र मोदी जी की पार्टी से नेता, मंत्री और सांसद बन के बैठी हुई हैं। तो इन लोगों की कोई आइडियोलॉजी, कोई विचारधारा नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये पहले तो कश्मीर के लोगों को अलगावादी अलगावादी बोलते हैं, फिर उन्हीं अलगावादी के साथ में यानी महबूबा मुफ्ती के साथ में मिलकर ये लोग सरकार बनाने का काम करते हैं। आज बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए संविधान के द्वारा इस देश के लोग चैन से सुकून की जो थोड़ी बहुत सांस ले पा रहे हैं ना, वो सिर्फ एक संविधान की देन है, जिसकी वजह से आज देश के लोग चैन की सांस ले पा रहे हैं। नहीं तो भारतीय जनता पार्टी, सुन लीजिए सुन लीजिए
smriti irani कह रही है कि rahul gandhi को जो है संस्कार जो है सोनिया गांधी से मिला है।
भैया, बिल्कुल मिला है उनको, सोनिया गांधी से भी संस्कार मिले हैं और अपने पिताजी श्री राजीव गांधी से भी मिले हैं। वो राजीव गांधी जिनको लिट्टे के द्वारा यानी liberation tiger of Tamil Eelam के द्वारा, इसकी फुल फॉर्म भी नहीं पता होगी smriti irani को, ठीक है ना। और smriti irani बताएं कि चलिए rahul gandhi के तो पिताजी ने अपना सर्वोच्च न्यौछावर कर दिया, इंदिरा गांधी ने अपना सर्वोच्च न्यौछावर कर दिया था, आपके किस नेता ने अपना सर्वोच्च न्यौछावर करा, जरा ये तो बताइए।
मोदी जी तो कुर्बानी दे रहे हैं देश के लिए।
आपके अरे मोदी जी ने कौन सी कुर्बानी दे दी, कौन सी कुर्बानी दे दी? मोदी जी तो किसान के बच्चों की कुर्बानी दिलवा रहे हैं, उधर जवानों की कुर्बानी हो रही है, किसान खेत में मर रहा है, जवान बॉर्डर पे मर रहा है, मोदी जी ने कौन सी कुर्बानी दे दी, जरा हमें भी तो बताएं।
मोदी जी सोते नहीं है देश के लिए, काम करते हैं, सिर्फ काम करते हैं।
क्यों आप मोदी जी के बेडरूम की चपर वो करते हैं क्या चपरासीगिरी? आपको कैसे पता है मोदी जी नहीं सोते? क्यों मोदी जी आप जब सोते हैं तो आप मोदी जी को लोरी आप सुनाते हैं क्या? आपको कैसे पता है कि मोदी जी नहीं सोते हैं?
अठारह घंटा काम करते हैं मोदी जी।
अरे आप कह रहे हैं मोदी जी अभी सोते नहीं है, आप देखते हैं मोदी जी के पीए हैं क्या आप? पर्सनल असिस्टेंट हैं आप मोदी के? ये लोग जो इस प्रकार की बातें कर रहे हैं, आज तमाम विपक्ष के नेता जो है, आज विपक्ष जो है वो खतरे में है। एक और अखिलेश यादव को, असदुद्दीन ओवैसी को ज्ञानवापी के मामले में नोटिस आता है, दूसरी ओर आदित्य ठाकरे को, उद्धव ठाकरे को और संजय राउत को, इनको हाईकोर्ट के द्वारा जो है वो सम्मन जारी किया जाता है। तीसरी ओर आपने देखा ही कि rahul gandhi की संसद की सदस्यता भी चली गई, उनके घर का भी, उनको खाली करने का भी नोटिस आ गया है। लेकिन rahul gandhi जो है वो अभी भी हार नहीं मान रहे हैं और हार मानेंगे भी नहीं, क्योंकि rahul gandhi बिल्कुल जाएंगे भाई साहब, इस देश के लिए जेल जाएंगे तो वो जेल जाना पड़ा तो जेल जाएंगे।
जेल जाएंगे, जेल जाएंगे।
rahul gandhi आज पीछे हटने वालों में से नहीं है। rahul gandhi की प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुनिए, आज rahul gandhi जिनको पप्पू पप्पू लोग कहते थे, आज वही पप्पू भाजपा के लिए और अंधभक्तों के लिए उनका पापा बन गया है। आप ये समझ लीजिए, आज वो व्यक्ति जेल जाने के लिए तैयार है, सिर्फ इसलिए कि आज उसको लोकतंत्र को, डेमोक्रेसी को बचाना है। और इस देश के अंदर ये जबान मेरी नहीं, ये जबान शहीद आजम भगत सिंह की थी। उन्होंने कहा था कि इस देश के अंदर इनकलाब की जब चिंगारी गूंजती है तो भगत सिंह एक नहीं, एक करोड़ नहीं, दस करोड़ नहीं, सौ करोड़ भगत सिंह पैदा होते हैं।
तो राहुल गांधी का भगत सिंह से कहाँ कंपेयर कर रहे हैं?
वही इस देश के अंदर। अरे मैं आपको भाई बता रहा हूँ, सुन लीजिए, भगत सिंह क्या, rahul gandhi क्या है, rahul gandhi क्या है, ये बताइए ना आप मुझे, क्या है rahul gandhi?
भगत सिंह भगत सिंह है, rahul gandhi क्या है?
rahul gandhi नहीं, नहीं रा, rahul gandhi कौन सा अपमान कर दिया ओबीसी समाज का?
अपमान करते हैं ओबीसी समाज का, वो है,
अगर आप इतने बड़े हितैषी हैं ओबीसी समाज के, आप दे दीजिए जो नीरव मोदी पैसा लेके भगाए। आपका रिश्तेदार है नीरव मोदी, ललित मोदी आपका, अरे है नीरव मोदी चोर?
कहते हैं मोदी जी मोदी चोर है।
बताओ, कर लो आप मेरा क्या करोगे? है ललित मोदी चोर? कोई कह देगा क्या भाई साहब नहीं है क्या ललित मोदी चोर, नीरव मोदी चोर नहीं है? इसे समझाओ जरा चापलूस पत्रकार को। ये दो कौड़ी के लिए जो पत्रकार हैं, जो मोदी के यहाँ पर अपना जमीर गिरवी रख के आए हुए हैं, ये कहते हैं अरे नीरव मोदी ने देश के लोगों को कंगाल कर दिया, ललित मोदी ने देश के लोगों को कंगाल कर दिया। अपमान सभी मोदी समाज के लोगों का नहीं है, सभी मोदी समाज के पांचों उंगलियां जैसे।
अरे जो जो ललित मोदी हो, नीरव मोदी, उसने देश को लूटा है, लेकिन एक मोदी है जिसका नाम है श्री नरेंद्र मोदी, उसने देश को संवार दिया है, आप उसका भी अपमान कर रहे हैं।
अरे चुप रहिए, मुंह बंद रखिए, अरे चुप, मुंह बंद रखिए। हम्म कौन सा, एक मिनट, कौन सा देश को सवार दिया, कौन से देश को सवार दिया, जरा ये बताइए।
आज देखिए डंका बजता है पूरे विश्व में।
एक मिनट, अब सुनिए, ये इतने अपना जमीर गिराऊ पत्रकार है, कितने विदेश घूम के आए भाई तू बता, कितने विदेश घूमे?
आप आप पत्रकार से तूता करके बात करेंगे, यही कांग्रेस पार्टी ने यही संस्कार दिया है।
अरे भाई कितने देश घूमे हैं? अरे अरे मेरे को कांग्रेस पार्टी ने तुम्हें भाजपा यही सिखा के भेजती है क्या? मोदी जी ने घुमाया होगा तुम्हें, कितने विदेश घुमा दिए? जरा सवाल का जवाब दो, कितने?
ये यही ये,
अरे कितने, अरे यही यही मत करो, कितने देश का दौरा करके आए हो आप बताइए जनाब, दीजिए ना जवाब। हो गए गूंगे ये।
हम rahul gandhi थोड़ी है कि विदेश जाएंगे देश का अपमान करेंगे।
अब अब पहले अपने सवाल का जवाब नहीं दोगे। दूसरी बात ये, नरेंद्र मोदी जी क्या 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 है विपक्ष के लिए, विदेश में जाकर पहले देश के लिए, वो नहीं सुनेंगे। उस टाइम पे कान में आपके फेविकॉल फंस गया होगा, है ना, तब नहीं दिखता आपको। जब नरेंद्र मोदी बोले तब इनको नहीं दिखेगा। भाजपा वाले करें तो डांस और दूसरा करे तो मुजरा। नरेंद्र मोदी सदन में खड़े होकर, अरे चुप रहो, नरेंद्र मोदी खड़े होकर सदन में जब बोलते हैं रेणुका चौधरी को सुपर्णखा, ये सही है?
एक एक तुष्ट नेता को जेल में डाला जाएगा,
सही है? बोलिए ना।
उन्होंने कब कहा है?
अरे वाह, ये देखिए, ये है, ये होता है भाजपा कार्यालय से पढ़ा लिखा पत्रकार। इसका नाम है जाहिद, ये डेली हिंद का पत्रकार है। ये होता है भाजपा कार्यालय की ट्रेनिंग का नतीजा, ये है जनाब नतीजा।
एक शेर के पीछे आप लोग लगे हुए हैं।
मैं ए, अरे <coughs> शेर, ये देखिए, हमने तो इंसान को वोट दिया था, वो शेर है, फिर तो आप भी जानवर हैं। आपकी कौन सी कैटेगरी है? वो शेर है तो आप कौन सी कैटेगरी के जानवर हैं? आप भी सुन लीजिए, ये सुन लीजिए, सुन लीजिए, ये पत्रकार हैं, आप इन जैसे पत्रकार ना बने, ठीक है।
अरे तो आप क्यों कहते हो फिर विपक्ष इकट्ठा हो जाए पूरा?
दूसरी बात ये कि मैं जो ये बोल रहा हूँ वो सिर्फ इन्हीं पत्रकार के लिए जो अपना जमीर भाजपा के किसी कार्यालय के अंदर गिरवी रख के आते हैं, सभी पत्रकारों के लिए नहीं। बहुत से पत्रकार इस देश में ऐसे हैं जो आज एक लड़ाई को लड़ रहे हैं, हम जैसे लोगों की आवाज को दिखाने का काम करते हैं। ये लोग
rahul gandhi rahul gandhi पचास साल जो है प्रधानमंत्री बनने के लिए भूल जाए, मोदी जी रहेंगे।
अच्छा भैया, अभी तक तो मैंने ये देखा है कि जो अभी जो जिसके तहत rahul gandhi की सदस्यता रद्द हुई, वो सिर्फ छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते। ये पत्रकार नया ही लेके आया है। ये भाजपा कार्यालय आरएसएस वाले ने रात को बताया क्या आपको?
अरे फिर जनता नहीं लाएगी।
नया कॉन्स्टिट्यूशन आपने बनाया है।
नहीं नहीं, अच्छा जन कौन सा सर्वे कराया आपने, कौन सा सर्वे कराए बताना, कौन सा सर्वे कराया बताइए जरा, कौन से लोग कहते हैं, जरा जवाब तो दीजिए।
जनता नहीं चुनेगी, मोदी जी रहेंगे। लोग कहते हैं क्योंकि मोदी जी मोदी जी ने जो काम किया है पूरे देश उसके कायल है, पूरा देश दीवाना है।
ये सुन लीजिए, ये ये ऐसे पत्रकार हैं जिन पे शिक्षा, स्वास्थ्य, बेरोजगारी और महंगाई को लेकर कोई सवाल का जवाब नहीं। ये यही इनका काम है, मोदी को लेकर ढोल लेकर पूरे देश में पीटते हैं और उसके बाद अपने चैनल की टीआरपी के लिए इसी प्रकार का काम करने का काम करते हैं।
24 में फिर से मोदी, 24 में फिर से मोदी,
हाँ, 24 में फिर से मोदी, सिलेंडर के दाम बढ़ गए, महंगाई बढ़ गई, देश में बेरोजगारी बढ़ गई और इन जैसे पत्रकार फिर भी क्या कहते हैं 24 में मोदी मोदी चिल्ला रहे हैं। इसी को इसी को बेशर्मी कहते हैं और इसी को बेशर्मियत की हद कहते हैं जो ये सारी क्रॉस कर चुके हैं इन जैसे पत्रकार।
24 में फिर से मोदी।
ऐसे पत्रकार आपको सड़क पर, चौराहे पर और आज आपको खासकर नेशनल मीडिया पर दिया जाएंगे। ये खुलेआम इस तरीके का जहर पेश कर रहे हैं देश के अंदर कि इन लोगों को सुनना और आप ये समझ लीजिए अपने आपसी संबंध को खराब करना।
क्या लग रहा है आगे से कोर्ट में जो है, सुप्रीम कोर्ट में जो है Rahul Gandhi को कुछ राहत मिलेगी?
भैया Rahul Gandhi को राहत मिले ना मिले, उनकी संसद की सदस्यता चली गई, विपक्ष के नेता आज आवाज नहीं उठा सकते हैं।
इधर देखो,
उधर उद्धव ठाकरे का नोटिस जारी हो जाता है, सम्मन जारी हो जाता है। इधर आप देख रहे हैं कि तमाम जो अखिलेश यादव हैं, चाहे फिर असदुद्दीन ओवैसी हैं, उनका जारी हो जाता है। तो आप जो विपक्ष की आवाज को दबाने का काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं लोकतंत्र और डेमोक्रेसी पर प्रहार कर रहे हैं।
ये दंग दंगाई नेता है सब।
लेकिन आज पूरा देश, आज पूरा देश और पूरा विपक्ष आज एक होने की तादाद पे है। और नरेंद्र मोदी जी, अगर आप इस प्रकार का शासन इस देश के अंदर, मुझे लगता है साल 2024 का जो चुनाव है वो इस देश में एक अंतिम, सुन लीजिए, सुन लीजिए, हाँ जी, वो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि पूरे विपक्ष को, अरे अकेले लड़ने का दम, एक बात आप मुझे बताइए, नरेंद्र मोदी की तरह जमीर नहीं गिरा रखा कि उधर महबूबा मुफ्ती को अलगावादी बताएं और उसी अलगावादी के साथ सरकार बना ले।
अरे तो इकट्ठे क्यों हो रहे हैं? इकट्ठे क्यों हो रहे हैं ये लोग, ये बताइए, इकट्ठे क्यों हो रहे हैं ये लोग? अकेले लड़ने का दम नहीं है क्या? अरे।
बलात्कारी कुलदीप सिंह सेंगर इन्हीं की पार्टी का एमएलए है, जिसको आप जैसे दलाल पत्रकार समर्थन करने का काम करते हैं। अपने जमीर से ऊपर उठिए और अपने जमीर से सवाल करिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।